It's not a game, it's a rage thing.
Hello family, तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हमारे पास आए हुए हैं पीट्रॉन के latest gaming true wireless earphones. Pricing की बात करी जाए तो पंद्रह सौ रुपये इसकी प्राइसिंग है। इसका PURCHASE LINK आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दो में से एक ईयरफोन आपके लिए है। तो इसको जीतने के लिए कुछ स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं। सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल को subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना है, वीडियो को शेयर करना है, व्हाट्सएप फेसबुक आप कहीं भी शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ। एंड लास्ट में कमेंट करके आप इसका मुझे कोई भी एक बेस्ट फीचर बता सकते हैं। तो आज से ठीक दस दिन के बाद तीन जनवरी दो हज़ार बाईस को मैं विनर का अनाउंसमेंट कर दूंगा अपने इंस्टाग्राम, फेसबुक एंड ट्विटर पर। तो मेक श्योर आप मुझे वहाँ पर फॉलो कर लीजिए। तो फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसकी बॉक्स पैकेजिंग हम देख लेते हैं। तो बॉक्स के टॉप में pTron Bassbuds Jade की ब्रांडिंग दी गई है। पीछे के पार्ट में कुछ स्पेसिफिकेशन मेंशन है जिसके ऊपर आगे हम डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पे इसकी प्राइसिंग छत्तीस सौ निन्यानवे रुपये मेंशन है, बट इसकी एक्चुअल प्राइसिंग मैं आपको बता चुका हूँ। तो फटाफट से इसकी UNBOXING हम कर लेते हैं। तो ये वाला बॉक्स ओपन है, इसको मैं कुछ दिनों से यूज़ कर रहा हूँ। ये वाला टोटली सील पैक है, इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो सबसे पहले कुछ कार्ड इसमें दिए गए हैं, जैसे इंपॉर्टेंट नोट, एक क्यू आर कोड दिया गया है, इसको स्कैन करके आप इसकी गाइड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यह है चार्जिंग केस, यहाँ पे इसके दोनों earbuds, type C cable and कुछ एक्स्ट्रा ईयरबड्स इसमें दिए गए हैं, अपने साइज के अकॉर्डिंग आप चूज कर सकते हैं। फिजिकल ओवरव्यू हम देखें तो charging case totally plastic build में आता है। मैट फिनिश इसमें दी गई है तो फिंगरप्रिंट वगैरह इसमें आसानी से नहीं लगेंगे। फ्रंट पार्ट में पीट्रॉन की ब्रांडिंग है जिसके नीचे पे इसकी एलईडीज दी गई हैं जो इसको एक गेमिंग लुक देती हैं। पीछे के पार्ट में टाइप सी पोर्ट है इसको चार्ज करने के लिए। बॉटम पार्ट में कुछ फीचर्स मेंशन किए गए हैं। दोनों ईयरबड्स को हम निकाल लेते हैं। तो दोनों earphones glossy and matte finish में आते हैं। पीछे के पार्ट में एलईडी लाइट दी गई है जहाँ पे इसका टच सेंसिटिव एरिया है। मेटल स्पीकर ग्रिल्स में दी गई है जो इसकी ड्यूरेबिलिटी को और भी बढ़ा देती है। वेट अगर देखें तो सिंगल ईयरफोन का वेट है तकरीबन तीन ग्राम। चार्जिंग केस के साथ इनका वेट है तकरीबन थर्टी ग्राम। तो थर्टीन एम एम का ड्राइवर्स का सपोर्ट इनमें दिया गया है। तो इसकी साउंड की बात आगे हम वीडियो में करेंगे। बैटरी कैपेसिटी की बात की जाए तो ईयरबड्स में फोर्टी फोर्टी एम एच की बैटरी कैपेसिटी दी गई है एंड इनको आप तकरीबन चार से पांच घंटे तक प्ले कर सकते हैं मॉडरेट वॉल्यूम पर। चार्जिंग केस फोर हंड्रेड एम एच की बैटरी कैपेसिटी के साथ आता है। तो चार्जिंग केस के साथ फोर्टी आवर तक का आपको इसमें प्ले टाइम मिल सकता है मॉडरेट वॉल्यूम पर। I P X four rated है तो हल्के फुल्के वाटर स्प्लैश एंड स्वेट से इसमें कोई भी इशू नहीं आएगा। एंड कनेक्टिविटी के लिए ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ओ का सपोर्ट इसमें दिया गया है। तो उसको पेयर करने के लिए सिर्फ आपको उसके लिड को ओपन करना है एंड ये पेयरिंग मोड पे चला जाता है। तो कंपनी ने इसमें फास्ट पेयरिंग का सपोर्ट भी दिया है जिसको कंपनी ने नाम दिया है क्विक कनेक्ट का। तो यहाँ पे पीट्रॉन टी डब्ल्यू एस लिखा हुआ आ चुका है, इसमें हम क्लिक कर देते हैं पेयर। तो ये सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुके हैं। साथ ही आप अपने ईयरफोन का बैटरी लेवल अपने फ़ोन पे चेकआउट कर सकते हैं।
Not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play.
Responsibly.
तो अब बात कर लेते हैं इसके साउंड आउटपुट की। सबसे पहले इसके बेस की हम बात कर लेते हैं। तो इनमें थर्टीन एम का ड्राइवर दिया गया है, जिस वजह से इसका बेस आउटपुट थोड़ा हैवी है। तो अगर आप एक बेस लवर हैं, आपको हैवी बेस पसंद है, एक्स्ट्रा बेस पसंद है, तो डेफिनेटली आपको ये बजट में पसंद आने वाले हैं। हाई फ्रीक्वेंसी एंड ट्रेबल्स में डिसेंट परफॉर्म करता है, क्योंकि यहाँ पे लो एंड फ्रीक्वेंसी के साथ बूस्ट किया गया है, तो हाई एंड फ्रीक्वेंसी उतनी शार्प नहीं आती है। मिड्स यानी वोकल्स इसके क्लियर है, मुझे इसमें कोई भी इशू फेस नहीं हुआ। तो ओवरऑल ये बेस सेंट्रिक ईयरफोन्स हैं, तो अगर आप एक बेस लवर हैं तो डेफिनेटली आप इनको चेकआउट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इनकी गेमिंग परफॉर्मेंस की। तो कंपनी सिक्सटी एम एस के आसपास इसमें लेटेंसी बोलती है एंड मेरी टेस्टिंग में मुझे तकरीबन इतनी ही लेटेंसी इसमें देखने के लिए मिली, जो इसके प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफी अच्छी मानी जाएगी। तो आप एक कैजुअल गेमर है, नॉर्मल आप गेमिंग करते हैं, तो ये ईयरफोन्स आपके काम आ सकते हैं, आपको लेटेंसी फील नहीं होगी। बट अगर आप एक प्रो लेवल के गेमर हैं, आप इसमें गेमिंग करते हैं, तब फिर भी आपको इसमें हल्की सी लेटेंसी फील होगी। तो कैजुअल गेमिंग के लिए बजट में परफेक्ट है। तो क्योंकि गेमिंग ईयरफोन्स है तो माइक टेस्ट तो उनका डेफिनेटली बनता है।
तो अब जब आप साउंड सुन रहे हो, आप इसके माइक्रोफोन के थ्रू सुन रहे हैं एंड बाय डिफॉल्ट लेफ्ट वाले ईयरफोन का माइक्रोफोन यूज़ करता है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको इसकी माइक्रोफोन क्वालिटी कैसी लग रही है।
कुछ प्रॉज एंड कॉन्स हम देख लेते हैं। तो सबसे बड़ा प्रॉज है इसकी लेटेंसी काफ़ी कम है, क्विक कनेक्ट का इसमें सपोर्ट दिया गया है जो इसके लिए एक प्लस पॉइंट है, वो भी इस प्राइस पॉइंट पे। कॉन्स की बात की जाए तो कंपनी ने प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफ़ी अच्छे खासे फीचर्स इसमें प्रोवाइड करे हैं, बट फिर भी एक कॉन की बात की जाए तो आईपेक्स फोर रेटेड है, आईपेक्स सेवन की रेटिंग होती तो और भी बेटर होता, बट इसके प्राइस पॉइंट के हिसाब से आईपेक्स फोर भी ठीक है। तो अब इन द लास्ट बात आती है कि आपको ईयरफोन्स को परचेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले इसकी प्राइसिंग देखी जाएगी, सिर्फ पंद्रह सौ रुपये इसकी प्राइसिंग है एंड पंद्रह सौ रुपये में आपको थर्टीन एम के ड्राइवर्स मिल रहे हैं, बेस आउटपुट हैवी मिल रहा है, लो लेटेंसी का सपोर्ट है, गेमिंग आप इसमें कर सकते हैं, लुक वाइज ये काफ़ी फंकी लगते हैं। तो अगर आपका बजट काफ़ी कम है ना, बजट में गेमिंग सेंट्रिक ईयरफोन लेने की सोच रहे हैं जिसका बेस आउटपुट थोड़ा हैवी हो एंड जिसका बैटरी बैकअप भी काफ़ी अच्छा हो, तो डेफिनेटली आप इनको चेकआउट कर सकते हैं। ऑल राइट गाइस, तो ये हमारा आज का वीडियो। तो आपको ईयरफोन्स कैसे लगे, क्या आप इनको परचेस करना पसंद करेंगे एंड इससे रिगार्डिंग आपके मन में कुछ क्वेश्चन हैं जो आप पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो मैं नाम ऋतिक, मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में।